हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम देखने वाले हैं यहाँ पर BA 4th semester, जिसमें हम देखेंगे समाजशास्त्र के बारे में। किसके? समाजशास्त्र के बारे में आज हम देखने वाले हैं, sociology. ये यूनिट नंबर मैं इस यहाँ पर जो आपको लेके आया हूँ, यूनिट नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीन यूनिट के जो MCQ question है वो यहाँ पर हम कवर करेंगे। तो आपके लिए वीडियोस इसलिए नहीं मिल रही थी क्योंकि तबीयत भी थोड़ी ख़राब हो गई थी, पानी वगैरह चेंज हुआ था इस वजह से आने जाने में, और जो सूरज सर हैं उनका ऑपरेशन भी हुआ था, क्योंकि यूट्यूब वही संभालते हैं, सब कुछ काम उन्हीं का ही होता है, तो आंखों का उनका ऑपरेशन हुआ था, इस वजह से उनके लिए दो हफ्ते का रेस्ट लेने कहा था। फिर भी वो एक दो एक दो वीडियो डालते रहे हैं, ठीक है, आपके लिए नहीं छोड़े क्योंकि काम बहुत ज़रूरी होता है, आपके लिए भी डालना जो आप कहते हो उसको प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी होता है। मैं कुछ कार्ड जो रहे हैं उस वजह से आपकी वीडियो नहीं मिली थी अब तक, ठीक है, तो कुछ दिन और वेट करें, ठीक है, एक दो दिन, उसके बाद में सब कुछ संभल जाएगा, उसके बाद में आपकी वीडियो कंटिन्यू पड़ती रहेंगी, ठीक है, क्योंकि ऑपरेशन हुआ है तो इस वजह से आप समझ सकते हो, ठीक है, वो भी आंखों का। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चनों के लिए। कौन सा यूनिट नंबर वन, टू और कौन सा थर्ड, तीनों की तीनों MCQ sociology fourth semester BA को हम यहाँ पर समाप्त करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं, थोड़ी आवाज़ आप चेंजिंग देख ही रहे हो, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, जब सामाजिक संरचना अपने कार्यात्मक संगठन को खो देती है तो विघटन की ओर मुड़ जाती है, यह परिभाषा किसने दी थी? तो फटाफट आंसर देंगे, यह परिभाषा किसने दी थी? जब सामाजिक संरचना अपने कार्यात्मक संगठन को खो देती है, है ना, अपने कार्यात्मक संगठन को खो देना मतलब अपने आप को खो देना, ऐसा समझ लो किसी को खो देना मतलब एक मर जाना हो गया। तो यहाँ पर मर देखो, माँ और रा क्या हो गया, मर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर मौवरर देखने को मिल जाता है, तो आराम से आप याद कर सकते हो, ठीक है। इसके लिए थोड़ी सी हिंट है जो आपके लिए याद रहेगी, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, यहाँ देखेंगे सामाजिक विघटन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य के बीच स्थापित संबंध टूट जाते हैं। सामाजिक विघटन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य के बीच जो स्थापित संबंध होते हैं वह टूट जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। यह कथन किसका है? तो ये कथन किसका है? ये कथन है इलियट एवं किसका, मेरिल का। इलियट एवं मेरिल का ये कथन आपको देखने को मिल जाते हैं। ऐसे याद कर लो कि संबंध टूट गए किनके बीच, दो लोगों के बीच, है ना, तो दो लोग यहाँ पर हैं, एक और है इलियट, एक और है मेरिल, तो आराम से इसको याद रहेगा आपके लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विचलित व्यवहार की अवधारणा के साथ किसका नाम जुड़ा है? जो विचलित अवधारणा है, कहते हैं ना अपने मार्ग से विचलित हो गए या हट गए, तो ऐसे आप याद यहाँ से करेंगे। तो इसका आंसर क्या रहेगा? इसका आंसर रहेगा आर के मर्टन। क्या रहेगा? आर के मर्टन, ठीक है। तो आराम से आ, इसको कैसे याद करेंगे, आर के, आर माने हो गई रेस, आर माने रा, ठीक है, आर, आर से क्या बनेगा, रा से रेस बन सकता है, रेस, तो रेस, रेस में क्या हो गया, भटक गए, किससे, रास्ते से। तो ऐसे इसको आप याद कर सकते हो कि विचलन व्यवहार की अवधारणा के साथ किसका नाम जुड़ा है, तो आर के मर्टन का, आराम से आपको याद रहेगा, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, यहाँ दे रखा है।
केरिस ने सामाजिक विघटन के कितने लक्षणों का उल्लेख किया है? तो केरिस ने सामाजिक विघटन के कितने लक्षणों का उल्लेख किया है? तो मैंने कहा है केरिस, तो केरिस में आपको का देखने को मिलेगा। अगर मैं का को कुछ इस प्रकार से निकल के आया है वो ऐसे कर दूं, यहाँ पर मैं जोड़ दूं तो यहाँ पर आठ बन जाएगा, तो आराम से क्या रहेगा आठ, ठीक है। तो केरिस ने सामाजिक विघटन के कितने लक्षणों का उल्लेख किया है? आठ लक्षणों का उल्लेख किया है। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ दे रखा है अपराध को सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन किसने माना है? जो अपराध है उस अपराध को सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन किसने माना है? तो फटाफट आंसर किसने माना है? तो दंड कब मिलेगा? जब भी कोई मर जाएगा। तो हमने मर कहां से देखा था? मौवरर से, ठीक है। तो आराम से याद रहेगा मौवरर, ठीक है। अपराध की अवधारणा, और अपराध भी कब होता है? जब किसी को मार दिया जाता है, तब भी आप याद कर सकते हो इस प्रकार से। तो अपराध की सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन किसने माना है? तो ये मौवरर ने माना है। अगली बात करेंगे, किसने कहा कि अपराधी जन्मजात होते हैं? किसने कहा कि जो अपराधी होते हैं वो जन्मजात होते हैं, मतलब जन्म से ही पैदा होते हैं तो अपराधी ही होते हैं। तो इसका मतलब लोम्ब्रोसो, क्या हो जाएगा? लोम्ब्रोसो मतलब बहुत लंबे समय से ही वो अपराधी होते हैं, ऐसे याद कर लो इसके लिए, ठीक है। तो जन्मजात, जन्मजात मतलब जन्म से अब तक ही वो क्या है, वो अपराधी है। तो इस प्रकार से लोम्ब्रोस बहुत लंबा समय हो गया, ऐसा आप इसको याद कर सकते हो। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अपराध कोई कार्य या दोष है। अपराध जो है या तो कोई कार्य है या तो कोई दोष है, जो कि देश में उस समय प्रचलित कानून के अंतर्गत दंडित दंडनीय है। ये कथन किसने कहा? उस समय जो कानून प्रचलित है उसके अंतर्गत यह दंडनीय है, जो कार्य है अपराध वो दंडनीय है उस कानून के तहत उस समय। तो ये कथन किसने कहा है ये आपको यहाँ पर बताना है। अब भाई ये बात हुई उस कानून की, और कानून कहाँ चलता है? आप कहोगे थाने में। कहाँ पर? थाना। तो थाना कहाँ मिलेगा? आप कहोगे यहाँ पर डॉक्टर सैथन, कौन? डॉक्टर सैथना आपको बिल्कुल आराम से याद रहेगा। अपराध कोई कार्य या दोष है जो कि देश में उस समय प्रचलित कानून के अंतर्गत दंडनीय है, ये कथन किसका है? डॉक्टर सैंथना का। अगले बात करते हैं, किसने अपराध के लिए भौगोलिक कारकों को उत्तरदायी माना है? किसने अपराध के लिए भौगोलिक कारकों को उत्तरदायी माना है? किसने माना है ये बताना है। तो भौगोलिक कारकों के लिए तो सभी ने ही उत्तरदायी माना है। जैसे बात करें लेक्सन ने, मॉन्टेस्क्यू ने, कवेलेट ने, तो आंसर क्या रहेगा? उपयुक्त सभी को, कि भौगोलिक कारक की बात कर रहा है तो भौगोलिक कारक सभी के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। अगली बात करते हैं, the sprite of laws पुस्तक के लेखक कौन है? तो फटाफट आंसर देंगे। तो इस पुस्तक के लेखक जो हैं वो मॉन्टेस्क्यू हैं, और मॉन्टेस्क्यू के बारे में हम पहले ही पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। अगले बात करते हैं, यहाँ देखेंगे सदरलैंड ने अपराधियों के कितने भागों में बांटा है। अब यहाँ पर बात हुई सदरलैंड की।
तो सदरलैंड ने अपराधियों को कितने भागों में बांटा है? तो अपराधियों को सदरलैंड ने दो भागों में बांटा है। सदर में आपको दा देखने को मिलेगा, तो दा से आप दो निकाल सकते हो, ठीक है। तो सदरलैंड ने अपराधियों को कितने भागों में बांटा है? तो दो भागों में बांटा है, ठीक है। अगले बात करते हैं, यह देखेंगे बाल अपराध के अंतर्गत एक राज्य विशेष के उस समय कानून द्वारा निर्धारित एक निश्चित आयु से कम आयु के बच्चों द्वारा किए गए अनुचित कार्यों का समावेश होता है। यह परिणाम किसने दी? ये जो परिभाषा है, परिणाम नहीं होनी चाहिए यहाँ पर, परिभाषा होगी। ये परिभाषा किसने दी कि जो बच्चा अपराध करता है उसकी आयु कम होती है? ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थाने ने। किसने? सैन थाना ने, ठीक है। तो ऐसे आप थाने में याद कर सकते हो, सैन थाना ने याद कर सकते हो, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, क्योंकि कानून कहाँ चलेगा? थाने में, और आयु भी कहाँ मान्य होगी? थाने में ही, ठीक है। अगले बात करते हैं, निम्न में से बाल अपराधियों की समस्या के समाधान हेतु कौन से उपाय हैं? तो बाल समस्या के समाधान हेतु बच्चों की समुचित पालन पोषण, अगर बच्चों का समुचित अच्छा पालन पोषण होगा, ठीक है, समस्याओं के समाधान हेतु कौन से? हाँ ठीक है, बात सीधी बात है, अगर समुचित पालन मतलब अच्छा पालन पालन पोषण उसका होगा तो अपराधी नहीं होगा, उचित शिक्षा मिलेगी तब भी अपराधी नहीं होगा, और स्वस्थ मनोरंजन होगा तब भी अपराधी नहीं होगा। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो निम्न में से बाल अपराधियों की समस्या के समाधान हेतु कौन से उपाय है? उपयुक्त सभी उपाय यहाँ पर हो जाते हैं। अगले बात कर लेते हैं, प्यार से क्वेश्चनों को सुनते रहना है। बात करेंगे निम्नलिखित में से अपराधियों को सुधारने का कौन सा साधन है? अपराधियों को कैसे सुधार सकते हैं? प्रोबेशन के द्वारा बिल्कुल सही, और पैरोल के द्वारा, सुधार गृह में भी भेजकर। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी के द्वारा हम अपराधियों को सुधार सकते हैं। अगली बात करते हैं, यहाँ देखा है अपराध को व्याधिकी का परिणाम किसने माना है? अपराधी अपराध को व्याधिकी का परिणाम किसने माना है? तो अपराध को जो व्यधिकी का परिणाम है वो माना है मॉर्टन ने। किसने? मॉर्टन ने, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत वसन अपराध कानून का उल्लंघन है। श्वेत वसन अपराध जो है वो कानून का उल्लंघन है जो मुख्य रूप से व्यापारियों, व्यवसायियों, राजनीतिज्ञों जैसे समूहों द्वारा अपने कार्य व्यवहार के संबंध में किया जाता है। ये कथन किसका है? तो ये कथन है कली मॉड का। किसका? कली मॉड। अब आप याद कैसे हो, कली को कर लो कली। अब जो कली यहाँ पर छुपी हुई है तो कली, कली को कली को हम तोड़कर, कलियों को तोड़कर हम चाय का निर्माण करते हैं। किसका? चाय का। और चाय किसमें आती है? व्यापार के काम में। तो इस प्रकार से आराम से इसको याद कर सकते हो आप, ठीक है। तो श्वेत वसन अपराध कानून का उल्लंघन है जो मुख्य रूप से अपराधियों, व्यापारियों, राजनीतिज्ञों जैसे समूह द्वारा अपने कार्य व्यवहार के संबंध में किया जाता है। यह कथन किसका है? कली मर्ड का है। ठीक है, आराम से याद रहेगा। अगले बात कर लेते हैं। यहाँ देखा है एक बाल अपराधी निर्धारित आयु से कम का वह व्यक्ति है। क्या कह रहा है? एक बाल अपराधी निर्धारित आयु से कम का वह व्यक्ति है जो समाज विरोध कार्य करने का दोषी है और जिसका दुराचरण कानून का उल्लंघन है। यह किस विद्वान की परिभाषा है? तो यह किस विद्वान की परिभाषा है? न्यू मेयर की परिभाषा है। किसकी? न्यू मेयर की परिभाषा है। ऐसे याद कर लो, न्यू न्यू उम्र है इनकी, तभी तो ये बाल अपराधी बने हैं। ऐसे भी इसको याद कर सकते हो। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। यहां देखेंगे भारत में बाल अपराधी के लिए लड़के व लड़की की आयु क्या है? तो बाल अपराध के लिए लड़के व लड़की की आयु बताना है तुम्हें, कौन सी होती है। देखो अगर हम बाल अपराध लड़के के अंदर करेंगे तो 16 वर्ष से कम उम्र की है। तो आपने सुना होगा दुर्लभ कश्यप का 16 वर्ष की उम्र में गाना भी इसका बन चुका है। तो 16 वर्ष हमने अपराध कर दिया था, आपको याद हो गया अब तो, है ना, मैंने ट्रिक बना दी आपकी। तो लड़के की बात करेंगे तो 16 वर्ष और लड़की की बात करेंगे तो 2 वर्ष ज़्यादा, 18 वर्ष तक आपको देखने को मिल जाती है। अगर 16 वर्ष से कम उम्र का लड़का है और 18 वर्ष से कम उम्र की लड़की है तो वह बाल अपराधी माने जाएंगे। अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बाल न्याय अधिनियम किस सन में पारित हुआ था? बाल न्याय अधिनियम किस सन में पारित हुआ था? तो बाल न्याय अधिनियम जो है वो 1986 में आपको प्रारंभ देखने को मिल जाता है। ठीक है, कब? तो आपको के 1986 में। अगली बात करते हैं, ऐसे हम बात करें न्याय में न्याय होता है, न्याय माने नौ से हम न्याय बना देंगे, ना और ना। ठीक है, तो यहां पर देखेंगे तो नौ को हम उल्टा कर देंगे, छह बन जाएगा। ऐसे भी याद कर सकते हो इसके लिए। अगले बात करते हैं, सर्वप्रथम बाल न्यायालय किस सन में स्थापित किया गया? सर्वप्रथम बाल न्यायालय जो था वो किस सन में स्थापित किया गया था? न्यायालय की बात करेंगे तो 1899, याद हो गया आपके लिए, दोनों याद हो गए। ठीक है, अगली बात करते हैं, भारत में पहला बाल न्यायालय किस सन में तथा किस शहर में स्थापित किया गया था? तो इतना तो हमें पता है कलकत्ता में स्थापित किया गया होगा, क्योंकि उस समय कौन थे? ब्रिटिश थे। तो ब्रिटिश कहां पर? कलकत्ता में स्थापित हुए थे, तो कलकत्ता में तो हुआ होगा। और कब? तो आप कहोगे 1922 में। कहां पर? कलकत्ता में। आराम से याद हो गया आपके लिए। अगली बात करते हैं, बाल अपराधी को पकड़ने पर पुलिस उसे कहां भेजती है? जब बाल अपराधी के लिए बच्चे को पकड़ लेगी तो पुलिस कहां भेजेगी उसके लिए? अवलोकन गृह में भेजेगी। कहां पर? अवलोकन गृह में आपको भेज देगी। ठीक है, अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बाल अपराधियों के लिए औद्योगिक, औद्योगिक विद्यालय है, वहां पर मतलब काम भी कराया जाता है, तो वह कौन सा है?
वो है सर्टिफाइड स्कूल। कौन सा सर्टिफाइड स्कूल है? वहाँ पर उद्योग भी देखने को मिलते हैं जहाँ पर बच्चे काम करते हैं, और विद्यालय भी है, वहाँ पर पढ़ाया भी जाता है उनके लिए। तो दोनों सुविधाएं यहाँ पर उपलब्ध हैं। अगले बढ़ते हैं, यहाँ पर बात करते हैं बोस्टल स्कूल का जन्मदाता कौन था? बोस्टल स्कूल का जन्मदाता कौन था? तो आप कहोगे एल्विन रिगिल्स। कौन था? एल्विन रिगिल्स। ये आपको देखने को मिलेगा बोस्टन स्कूल का जन्मदाता। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखो बोस्टन इंग्लिश में वर्ड है तो यहाँ पर भी इंग्लिश में आपको देखने को मिल जाता है, इसमें थोड़ी सी हिंट आपको मिल भी सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके ये तो यूनिट नंबर अब वन खत्म हो जाती है, यूनिट नंबर वन खत्म होती है। अब चलते हैं यूनिट नंबर सेकंड की ओर, ठीक है, चलते हैं। अगर यूनिट नंबर सेकंड की बात करेंगे, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, किसी प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष लाभ को प्राप्त करने के लिए जानबूझकर कर्तव्य का पालन न करना भ्रष्टाचार है। भ्रष्टाचार सदैव स्पष्ट अथवा अस्पष्ट लाभ के लिए कानून अथवा समाज के विरोध में किया जाने वाला कार्य है। ये कथन किसके विचार हैं, ये बताना है। ये सिंपली हमसे विचार पूछ रखे हैं, ठीक है, ये किनके विचार हैं? तो ये विचार किसके हैं? इलियट और मेरिल के हैं। किसके हैं? इलियट और मेरिल के आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्न में से कौन सा भ्रष्टाचार का प्रमुख कारण नहीं है? तो भ्रष्टाचार का कौन सा कारण नहीं है ये बताना है हमें। पहले की बात करेंगे आत्म स्वार्थ और पूर्ति। एक बात बताओ, आपके लिए आपके घर पे खाना नहीं है खाने के लिए, तो आप क्या करोगे? भ्रष्टाचार करोगे या फिर मारोगे पीटोगे, है ना। तो आत्मस्वार्थ, अपना स्वार्थ की पूर्ति करने के लिए हम भ्रष्टाचार करते हैं, ये बात सही है। वो कह रहा है कौन सा कारण नहीं है, मगर ये तो है, तो ये तो कैंसिल हो गया। बात करते हैं अत्यधिक प्रतिस्पर्धा। अगर अत्यधिक प्रतिस्पर्धा हुई तब भी आपको भ्रष्टाचार ज़्यादा होगा। मान लेते हैं कोई भ्रष्टाचार कर रहा है, वो कम पैसे ले रहा है काम कर रहा है, कोई ज़्यादा पैसे ले रहा है काम कर रहा है, तो ये भी एक भ्रष्टाचार का ही कारण है। <coughs> सॉरी, अगले देखेंगे नियम कानूनों के संबंध में पूर्ण जानकारी। अगर नियम कानून के संबंध में पूर्ण जानकारी है तो क्या भ्रष्टाचार करोगे? आप बिल्कुल नहीं करोगे, क्योंकि आपको शपथ दिलाई जाती है अपने देश के प्रति। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उच्च अधिकारियों का सहयोग, अगर उच्च अधिकारियों का सहयोग है तो, तो आप भ्रष्टाचार और ज़्यादा करोगे, ठीक है, तो ये भी गलत है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अगले बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा भ्रष्टाचार निवारण का उपाय है? तो भ्रष्टाचार निवारण करना है, भ्रष्टाचार को खत्म करना है, वो कौन सा उपाय है ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो चूज करेंगे इसमें से कौन सा है। देखो।
पहला देखा है राजनीतिज्ञों के नैतिक स्तर को सुधार दें। अगर राजनीतिज्ञों के नैतिक स्तर जो है अगर उसको सुधार दें तो भी हमें भ्रष्टाचार में कमी देखने को मिलेगी। अगर भ्रष्टाचार के विरुद्ध प्रचार करें तब भी कमी होगी, और नैतिक शिक्षा का प्रचार करें तब भी कमी होगी। तो यहाँ पर उपर्युक्त सभी क्या होंगे, भ्रष्टाचार को रोकने में सहायता करेंगे। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में सत्य असत्य का चयन कीजिए। तो सत्य और असत्य का चयन करना है, बहुत अच्छा। तो यहाँ पर देखो आंसर दे ही रखे हैं तो इनको लगा ही देना है, ठीक है। देखो आ है, बा है और दा है, ये क्या है, असत्य है, और सा क्या है, ये सत्य है, ठीक है, सत्य। तो बात करते हैं निम्नलिखित में सत्य असत्य। देखो बात करें, आत्मस्वार्थ की पूर्ति भ्रष्टाचार का सबसे प्रमुख कारण है। बिल्कुल अभी हमने देखा था, ठीक है, अभी हमने देखा था कि आत्मस्वार्थ की पूर्ति जो है वो भ्रष्टाचार का सबसे प्रमुख कारण है, ये बात बिल्कुल सही है। तो ये तो क्या हो गया, सबसे प्रमुख कारण, ये बात गलत है, सॉरी सॉरी, यहाँ पर सबसे प्रमुख कारण बता दिया उसने ना, तो इसलिए गलत हो गया। मगर हाँ भ्रष्टाचार का कारण तो है, मगर उसने सबसे प्रमुख कर दिया तो यही हमारा गलत हो जाएगा, तो ये तो हमारा असत्य है, ठीक है। अगर देखा जाए कानून की कमियां भी भ्रष्टाचार को बढ़ा बढ़ावा देती हैं, कानून की कमियां भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती हैं, ये बात गलत है। व्यापारिक विज्ञापन भी भ्रष्टाचार का एक कारण बन गया है। अब देखो व्यापारिक भ्रष्टाचार भी, व्यापारिक भ्रष्टाचार भी भ्रष्टाचार कारण बन गया है, व्यापारिक विज्ञापन, ये बिल्कुल सत्य बात है, ये बिल्कुल सत्य बात है, और बाकी गलत है, ये भी गलत, ये भी गलत। बात करें आबादी की भिन्नता भी में भ्रष्टाचार न्यूनतम होता है। एक बताओ, आबादी की भिन्नता है, आबादी बहुत ज्यादा है, ठीक है, भिन्नता है, और आ, बात करते हैं आबादी भिन्नता है और भ्रष्टाचार न्यूनतम होगा तब बिल्कुल नहीं, और ज्यादा होगा, तो ये बात बिल्कुल गलत है। तो इस प्रकार से हमारा आंसर कौन सा रहेगा, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगले बात करते हैं, ये थोड़ा सा सोचने समझने का क्वेश्चन था। अगले बात करते हैं, हिंसा या हिंसा की धमकी के उपयोग द्वारा लक्ष्य प्राप्ति के लिए संघर्ष लड़ाई की एक विधि और राजनीति है एवं अपने शिकार में भय पैदा करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। यह क्रूर व्यवहार है जो मानवीय प्रतिमानों का पालन नहीं करता। इसकी रणनीति में प्रचार की प्रचार में सॉरी प्रचार एक आवश्यक तत्व है। उपयुक्त परिभाषा किसकी है? तो ये जो परिभाषा है वो परिभाषा किसकी है? हिंसा या हिंसा की धमकी, तो ये किसकी है? ये आतंकवाद की परिभाषा है। किसकी? आतंकवाद की परिभाषा है। अगली बात कर लेते हैं, पहले हम पढ़ते हैं इसको, ठीक है, पहले आराम से उसको पढ़ो, उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन के लिए, आंसर के लिए। ये वह व्यक्ति होते हैं जो व्यक्तिगत कर्ता के रूप में अथवा सत्ता के प्रतिनिधि के नाते किसी समूह अथवा संगठन के उद्देश्यों की आपूर्ति में बाधा डालते हैं एवं जो अपने संगठन द्वारा निर्धारित किए गए दंड को उन व्यक्तियों पर लागू करता है जो क्रांतिकारी कार्यक्रम में बाधा पहुंचाने के लिए दोषी माने जाते हैं। ये धमकी नहीं देते अपितु मृत्यु और ध्वंसकर्ता करके आक्रामक कार्यमक का भाग है। मतलब मृत्यु कर देते हैं और ध्वंस मार देते हैं, तोड़फाड़ देते हैं। यदि इन्हें बंदी बना लिया जाता है तो ये अपनी निर्दोषता के की सिद्ध करने के प्रयत्न नहीं करते, अपितु यह सिद्धांतों के प्रचलित करते हैं। ये परिभाषा किसकी है? तो ये भी परिभाषा किसकी है? आतंकवाद की परिभाषा हो जाती है। अगली बात करते हैं, व्यक्ति आतंकवादी क्यों बनता है? बेरोजगारी के कारण, बिल्कुल सही है। भ्रष्ट नेताओं के कारण, नेतृत्व के कारण, बिल्कुल सही। उग्र व्यवहार के कारण, बिल्कुल सही। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से खालिस्तान उन्मुख आतंकवादियों द्वारा अपनाई गई रणनीतियां कौन सी थीं? तो खालिस्तान के द्वारा अपनाई गई जो रणनीतियां थीं वो आपको यहाँ पर चूज करना है, कौन सी थी। बात करें अपने आदेश निकालकर, अपने आदेश निकालकर शासन की सत्ता को कमजोर करना और विचलितों को जना से मारकर अपनी शक्ति का परिचय देना, ये भी बात बिल्कुल सही है। अगली बात करें, अपने को सिखों और सिख धर्म के प्रतिरक्षी के रूप में प्रक्षेपित करना, बिल्कुल सही बात है। बात करें अगले, हिंदुओं को दूसरे राज्यों में बसने के लिए बाध्य करना और सिखों को पंजाब से पंजाब से बसने के लिए अवसर मुहैया कराना, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो उपर्युक्त सभी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। अगले बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नक्सलवादी आतंकवाद का प्रादुर्भाव कब और कहाँ हुआ? नक्सलवादी आतंकवाद का प्रादुर्भाव कब और कहां पर हुआ था, ये बताना है। तो ये हुआ था बंगाल में उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है। तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगले बात करें, चीन का चेयरमैन हमारा चेयरमैन है, यह घोषणा किसने की थी? चीन का चेयरमैन हमारा चेयरमैन है, यह घोषणा किसने की थी? तो यह घोषणा चारू और मजूमदार ने की थी। किसने? चारू और मजूमदार ने की थी। अगले बात करते हैं, सही कोड चिन्हित करें। तो अब बताना है फुल फॉर्म आपकी दे रखी है, तो फुल फॉर्म फटाफट बताओ कौन सी फुल फॉर्म किसकी है, ठीक है।
मैच करो। बात करें U M F, the United mining minority fund, बिल्कुल सही है, ठीक है। यू एम एफ की फुल फॉर्म क्या होती है? दी यूनाइटेड माइनॉरिटीज फंड, ये बिल्कुल सही है। अगले बात करें यू एल एस ए की full form United Liberation Front of Assam, ये भी बिल्कुल सही है। अगली बात करें ए वी एस यू की, the all Bodo institute union, ये भी बिल्कुल सही है। बात करें जे के एल एफ की, जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फंड, ये भी बिल्कुल सही है। तो सबका सेम ही है, तो वन टू थ्री फोर यही बिल्कुल सही रहेगा, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। यू एम एफ की the United Minorities Fund, U L S F L S A की United Liberation Front of Assam, A V M A B S F S U की the all Bodo institute union, J K L F की जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फंड, ठीक है। अगले बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय संसद पर आत्मघाती आतंकवादी हमला कब हुआ था? जो भारतीय संसद थी उस पर आत्मघाती आतंकवादी हमला कब हुआ था, ये आपको बताना है। तो कब हुआ था? भारतीय संसद की बात हो रही है, किसकी? भारतीय संसद। तो संसद में दिसंबर तो होगा, तो आपको याद रखना है तेरह दिसंबर दो हज़ार एक। डेट क्या है? तेरह दिसंबर दो हज़ार एक भारतीय संसद पर आत्मघाती हमला किया गया था। कब? तेरह दिसंबर दो हज़ार एक में। वेरी इंपॉर्टेंट है। अगले बात करेंगे, माघपान वह अवस्था है जबकि व्यक्ति के लिए शराब, मदपान होगा यहाँ पर, मदपान, ठीक है। मदपान वह अवस्था है जबकि व्यक्ति के लिए शराब पीना इसका आकर्षण बन जाता है कि वह व्यक्ति अपना बिना सोचे समझे ही पीता रहता है, जिसके उसकी मस्तिष्क, शरीर, परिवार और समाज पर इसका कितना बुरा प्रभाव पड़ता है। ये कथन किसका है? तो ये कथन किसका है? कौन पीना सिखाते हैं भाई? मित्र, दोस्त लोग। तो मित्रा आपको बिल्कुल आराम से याद हो गया, आप ठीक है। अगले बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जब एक बार ऐसे मादक पदार्थ का सेवन की आदत पड़ जाती है तो इसे छोड़ना बहुत कठिन होता है और वह सामान्य आदत के रूप में परिणत हो जाती है। ये उदाहरण किस विद्वान का है? तो ये है लिंड स्मिथ का। किसका? लिंड स्मिथ का आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मादक द्रव्य व्यसन नहीं है? व्यसन नहीं है मतलब द्रव्य व्यसन मतलब पीने वाला नहीं होना चाहिए। अगर हम गांजा की बात करें तो पीते हैं, बिल्कुल गलत, ये बिल्कुल नहीं है पूछ रखा है, तो ये तो नहीं है।
तो ये भी नहीं है, पीने वाला तो ये भी नहीं है, है ना। हीरोइन भी पीते नहीं है और भांग भी नहीं पीते हैं, ये सब खाने वाले मादक पदार्थ हैं, ठीक है, लेने वाले। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी जो हैं तो वो द्रव्य व्यसन मादक पदार्थ नहीं है, ठीक है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से मादक द्रव्य सेवन का कौन सा कारण है? मादक द्रव्य सेवन का कौन सा कारण है ये बताना है। पारिवारिक कटुता, बिल्कुल पीते हैं भी, पारिवारिक कटुता देखने को मिल जाती है, लड़ाइयाँ हो जाती हैं तो दारू पी लेते हैं, बुरे मित्रों की संगत पड़ जाए तो पी लेते हैं, या फैशन में भी पीते हैं कुछ लोग। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से मादक द्रव्यों के सेवन का कौन सा दुष्प्रभाव है? तो निम्नलिखित में से मादक द्रव्यों के सेवन का कौन सा दुष्प्रभाव है? पारिवारिक विघटन का कारण बन जाता है, बिल्कुल सही बात है। पाचन तंत्र, वायुमंडलीय मांसपेशियों का बुरा प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल। अपराध को बढ़ावा मिलता है, बिल्कुल मिलता है भाई। तो राइट आंसर क्या रहेगा? उपर्युक्त सभी रहेगा। अगले बात करते हैं, मदिरा और मदिरा और अपराध और ड्रग्स और अपराध जुड़वा बहने हैं, ये कथन किसका है? मदिरा और अपराध, ड्रग्स तथा अपराध जुड़वा बहने हैं, ये कथन किसका है? तो ये कथन है मैकाइवर और पेज का। किसका? मैकाइवर और पेज का आपको देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं, आज के प्रत्येक युवक एवं युवती का प्रार्थना यह होनी चाहिए कि है भगवान, शराब और ड्रग्स से हमारी रक्षा रख, हमारी रक्षा करो, रखा करो नहीं होगा, रक्षा करो। ये कथन किस विद्वान का है? आज का प्रत्येक युवक या युवती की प्रार्थना यही होनी चाहिए कि है भगवान, शराब और ड्रग्स से हमारी रक्षा करो। ये किसकी है? तो ये है डॉक्टर परिपूर्णानंद। मतलब हमारा जो घर है वो परिपूर्ण से आनंद रहे, ठीक है, आनंदपूर्ण रहे, इसलिए प्रार्थना करो। तो यहाँ पर आराम से याद हो गया आपके लिए। अगले बात कर लेते हैं, ये दे रखा है रॉयल आयोग का गठन कब किया गया था? तो रॉयल आयोग का गठन जो हुआ था वो कब किया गया था? तो यह है अठारह सौ तिरानवे में रॉयल आयोग का गठन किया गया था। तो इस प्रकार से हमारी यूनिट नंबर सेकंड होती है वो समाप्त होती है। यूनिट नंबर सेकंड क्या थी? समाप्त होती है। अब हम चलते हैं यूनिट नंबर थर्ड की ओर, ठीक है। तब तक मैं पानी पी लूँ, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है यूनिट नंबर थर्ड का, राजनीति के परिणत जाति के प्रति आस्था जातिवाद है, ये परिभाषा किसकी है? तो राजनीति में परिणत जाति के प्रति आस्था जातिवाद है, ये कथन किसका है? तो जाति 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 पर डिपेंड यहाँ पर कुछ हमें कुछ परिभाषा दी गई है। तो जाति ऐसा समझ लो कि जातियां होती हैं, छोटी नीति छोटी होती है, बड़ी होती है। तो मान लेते हैं एक नदी बह रही है, उससे बड़ी जाति के लोग पानी पीते हैं, तो क्या छोटी जाति को पीने देंगे? आप कहोगे बिल्कुल नहीं पीने देंगे। पहले ही परंपराएं चलती थी, तो ऐसे इसको याद कर लेंगे नर्मदा प्रसाद, ठीक है।
तो राजनीति में परिणत जाति के प्रति आस्था जातिवाद है, ये परिभाषा किसकी है? डॉक्टर नर्मदा प्रसाद की है, ठीक है, आराम से याद हो गया आपके लिए। अगले बात करते हैं आज तक, ठीक है, हम बात करते हैं, वन मिनट रुकना, हाँ, आज तक जातीय एकता की भावना इतनी दृढ़ है कि इसे उचित रूप से जाति भक्त बताया गया है। ये किस विद्वान की परिभाषा है? तो ये किस विद्वान की परिभाषा है ये आपको बताना है। तो इतनी दृढ़ हो चुकी है, इतने दृढ़ हो चुके हैं, है ना, जो कि भक्त भी बन सकते हैं वो। तो नीची जाति क्या करेंगे, अब दृढ़ है, बहुत दृढ़ मतलब कठोर है उनका दिल, तो वो नीचे जाति क्या करेंगे, घूरेंगे। तो घूरे मतलब घूरिए। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं, जैसे मैंने याद किया वैसे आपको करा रहा हूँ, ठीक है। अगले बात करते हैं, यहाँ देखेंगे राजनीतिज्ञों की परिभाषा में उपजाति के प्रति निष्ठा का भाव ही जातिवाद है, ये परिभाषा किसकी है? तो उपजाति की बात कर दी उसने, तो यहां पर देखेंगे आंसर क्या रहेगा। उप, उप मतलब ऊपर की बात कर रहा है, है ना, ऊपर। उपजाति कहता है, एक होती है जाति, जाति क्या होती है बड़ी, और एक होती है उपजाति, जैसे उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति होता है उसी प्रकार से उपजाति मतलब नीचे जाति। तो ऐसे याद कर लो, के एस पणिक्कर की नीचे पड़ी है, एक ऊपर जाती है एक नीचे पड़ी है, तो पणिक्कर आपको इस प्रकार से याद होगी आप, ठीक है। अगर राजनीतिज्ञों की भाषा में उपजाति के प्रति निष्ठा का भाव ही जातिवाद है, ये परिभाषा किसकी है? तो ये है पणिक्कर की। अगली बात करते हैं, जातिवाद अत्यंत तीव्र अन्य और तथा परम समूह भक्ति है जो न्याय के स्वार्थ, सामाजिक आदर्शों, औचित्य, समानता और विश्व बंधुता की अपेक्षा करती है। ये किस विद्वान की परिभाषा है? तो किसकी है? तो ये है काका कालेलकर की। किसकी? काका कालेलकर की। अगले बात करते हैं, यहां रखा है निम्नलिखित में से जातिवाद को बढ़ावा दे, बढ़ावा देने वाला कारक कौन सा है? देने वाला होगा यहाँ पर, जातिवाद को बढ़ावा देने वाला कारक कौन सा है? तो वह कौन सा है? पश्चिमीकरण है। कौन सा? पश्चिमीकरण। पश्चिमी मतलब पीछे का जो आ, संस्कृति चली आ रही है वही पश्चिमीकरण, ठीक है। <coughs> अगले बात करते हैं, और जो हम लोग पिछड़ा हैं अभी, पिछड़े पिछड़े हैं इसीलिए देश भी, ठीक है, इस वजह से भी आप इसको याद कर सकते हो। बात करें जातिवाद को समाप्त किया जा सकता है किसके द्वारा?
जातीय संगठनों पर रोक लगाकर, बिल्कुल सही है। जातियों में आर्थिक और सांस्कृतिक समानता लाकर, बिल्कुल सही है। अंतरजातीय विवाह कर कर, बिल्कुल सही है। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगले बात करते हैं, जाति निम्नलिखित में से किस किन तत्वों को सर्वाधिक महत्व देती है? किन तत्वों को सबसे ज्यादा महत्व देती है? अनुवांशिकता को, विशुद्धता को, समाज विभाजन की एक नीति को। ये बिल्कुल सही बात है। जाति क्योंकि कह रहा है सर्वाधिक महत्ता, अगर वो सर्वाधिक महत्ता ना देता तो हमारे उपयुक्त सभी हो जाते, मगर सर्वाधिक महत्ता की बात कर रहा है तो इसलिए हमारा आंसर रहेगा सामाजिक विभाजन की एक नीति के लिए। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से जाति के निराकरण के प्रमुख उपाय कौन से हैं? जाति के निराकरण के उपाय कौन से हो सकते हैं वो आपको बताना है। पहला है शिक्षा का प्रसार कर लें, जातिवाद समाप्त कर सकते हो? हाँ जी कर सकते हो। जाति का विरोध करके कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। अंतरजातीय विवाह का प्रोत्साहन कर, कर सकते हो? हाँ जी कर सकते हैं। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। आगे बात करते हैं, यद्यपि जाति के प्रणाम यद्यपि जाति के प्रमाण संसार के अनेक भागों में पाए जाते हैं, किंतु उनमें कोई भी संदेह नहीं कि जाति का अत्यंत पूर्ण उदाहरण भारत में ही पाया जाता है। ये कथन किस विद्वान का है? तो ये है सी एम केस का। सी एम केस, क्योंकि जाति से रिलेटेड कोई अदरवाइज देश जो है वो इतने महत्ता नहीं रखते, मगर जो हमारा देश जो है वो बहुत ज़्यादा ही महत्ता रखता है और लड़ाइयाँ झगड़े होते रहते हैं और केस चलते रहते हैं, ऐसे आपको याद हो जाएगा। ठीक है, अगले वही बात इस विद्वान ने की है सी एम केस ने। अगले बात करते हैं, भूतकाल में जाति के चाहे जो भी लाभ हो आज प्रगति में बाधक हैं, ये कथन किसका है? किसका है? तो ये है आशीर्वादम का। पहले होंगे भी, है ना। जैसे अभी आपने देखा था जो दृष्टि I S P C S वाली कोचिंग है दिल्ली में, उसमें एक बा-, एक उठाया गया था ऑब्जेक्शन इसी पे, है ना, कि नीची जाति जब था तो राम ने उसका वध कर दिया था कि तुम नीची जाति के हो, तपस्या क्यों कर रहे हो। तो यहाँ पर बात उठी थी, वो आपने सुनी होगी, तो वहाँ से इसको याद कर सकते हो कि भूतकाल में जाति को के चाहे जो भी लाभ हो, जो भूतकाल में लाभ हुआ करते थे चाहे जो भी हो, वो आज प्रगति में बाधक हैं। तो राम जी क्या देंगे? आशीर्वाद ही देंगे। तो इस प्रकार से आप इसको निकाल सकते हो, आशीर्वाद में आशीर्वादम। ठीक है, अगले बात करते हैं।
यह वह दशा है जिसमें कोई व्यक्ति या तो अपर्याप्त आय या बुद्धिहीन व्यय के कारण अपनी जीवन स्तर के कारण अपने जीवन स्तर को इतना ऊंचा नहीं बनाए रखना कि इसकी शारीरिक और मानसिक कुशलता बनाए रखे और उसे तथा उसके प्राकृतिक आश्रितों को समाज के स्तरों के अनुसार उपयोगी ढंग से कार्य करने योग्य बनाए जिसका कि वह सदस्य है। ये कथन किसका है? तो ये कथन किसका है? आपको गए गोड़ाई का है। किसका? गोड़ाई का। आगे बात करते हैं, निर्धनता व्यक्ति के लिए आवश्यक है, ये किस विद्वान का कथन है? निर्धनता व्यक्ति के लिए आवश्यक है। अगर सभी लोग निर्धन ना होंगे तो काम करने बहुत बाधाएं होंगी, उद्योग नहीं चल पाएंगे, तो निर्धनता व्यक्ति के लिए आवश्यक है। ये किस विद्वान का कथन है? तो ये कथन किसका है? गोडाई का है। किसका? गोडाई। तो गोडाई कौन करेगा फिर, है ना? इस प्रकार से इसको याद कर सकते हो। बात करेंगे मनुष्य की निर्धनता और धनाढ्यता को मानव जीवन की आवश्यकता वस्तुओं, आराम और मनोरंजन के साधन की प्राप्ति मात्रा से आंका जा सकता है। यह किस विद्वान का कथन है? फटाफट आंसर बताएंगे। मनुष्य की निर्धनता और धनाढ्यता, निर्धनता मतलब कम पैसा, ठीक, गरीब, और धनाढ्यता मतलब ज्यादा गरीब, ज्यादा अमीर। गरीब और अमीर को मानव जीवन की आवश्यकता वस्तुओं, आराम और मनोरंजन के साधनों की प्राप्ति मात्रा से आंका जा सकता है। यह किस विद्वान का कथन है? तो आपको एडम स्मिथ का है। किसका? एडम स्मिथ का आपको देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं, गरीबी की माप का आधार है। गरीबी की माप का आधार क्या है? तो गरीबी हम किससे माप सकते हैं? व्यक्तिगत आय से, राष्ट्रीय आय से, उपभोग खर्च से। हम सभी से गरीबी को मापा जा सकता है। ये इकोनॉमी का क्वेश्चन है। अगली बात करते हैं, भारत में गरीबी रेखा से नीचे किन लोगों को माना गया है? तो गरीबी रेखा से नीचे कौन से लोग मापे जाते हैं? <coughs> तो आप कहोगे जिसकी मासिक आय, अगर मासिक आय की एक महीने में अगर डेढ़ सौ रुपये कमाता है तो वह गरीब है। ये बात बिल्कुल सही है। जो व्यक्ति दो बाईस सौ पचास कैलोरी ऊर्जा देने वाला भोजन प्राप्त ना कर सके, जो एक स्वस्थ मनुष्य के लिए बिना कार्य करने वाले के लिए चाहिए, ठीक है, तो भी वह गरीब है। जिसका उपभोग खर्च उन्नीस सौ नवासी में एक सौ सत्ताईस रुपये प्रति माह से कम था, वो भी गरीब है। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। अगले बात करते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। एक व्यक्ति जिसकी आय उन्नीस सौ नवासी नब्बे के मूल्यों के आधार पर इकहत्तर रुपए से भी कम है, उसे क्या कहेंगे?
उसे सर्वाधिक गरीब कहेंगे। क्या कहेंगे? सर्वाधिक गरीब कहेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कारक निर्धनता का नहीं है? मानसिक असमानता ये भी नहीं है, अशिक्षा भी नहीं है, आलस्य भी नहीं है। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगले, निम्नलिखित में से कौन दुष्परिणाम निर्धनता का नहीं है? शिशु मृत्यु दर दुष्परिणाम निर्धनता का नहीं है। मानसिक विकास बिल्कुल होगा, निर्धन होगे तो मानसिक विकास रुक सकता है, पागल हो सकते हो, है ना, अपौष्टिक पोषण मिलेगा आपके लिए, तो यही हमारा नहीं होगा। ठीक है, अगले बात करते हैं, निर्धनता को दूर करने के लिए कौन से सरकारी प्रयत्न किए गए हैं? देश में भारी उद्योग का विकास किया गया, हाँ जी। शिक्षा का विकास किया, बिल्कुल किया। बेकारी दूर करने के कार्यक्रम चलाए, बिल्कुल चलाए। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगले बात कर लेते हैं, यहाँ दे रखा है निम्नलिखित में से निर्धनता के परिणामों का चयन करना है। तो निर्धनता के परिणाम इनमें से कौन कौन है? ठीक है, <clears throat> पहला देखा जाए, पहला दे रखा है तुम्हारा, पहले ध्यान से क्वेश्चन को देखा जाए। निम्नलिखित में से निर्धनता के परिणामों का चयन कीजिएगा। निर्धनता के परिणाम कौन से हैं, गरीबी के परिणाम कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पर बताना है। जैसे हम बात करें दहेज प्रथा, क्या गरीबी का गरीबी का परिणाम है? बिल्कुल नहीं। ठीक है, विवाह विच्छेद, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि विवाह विच्छेद हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अगर आप गरीब हो तो आप बड़े इंसान शादी नहीं कर सकते, तो ऐसा विच्छेद आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, परिणाम देखने मिलते हैं। बात करें बेकारी, बेकारी भी देखने को मिल जाती है, ये इसके परिणाम हैं। <clears throat> क्या सती प्रथा देखने को मिलती है? बिल्कुल गलत बात है। ठीक है, एक ये हो गया और एक ये हो गया। अत्यधिक मद्यपान करोगे आप, क्या आप गरीबी होगे तो अत्यधिक मद्यपान करोगे? बिल्कुल नहीं। क्या शिक्षावृत्ति होगी? क्या शिक्षा आप नहीं ग्रहण पर कर पाओगे? बिल्कुल सही बात है, शिक्षा आप ग्रहण नहीं कर पाओगे। बात करें वेश्यावृत्ति होगी? बिल्कुल होगी, जब पैसा की कमी होगी तो। बात करते हैं बाल विवाह होंगे? अरे ये बिल्कुल गलत बात है। बात करें विधवा विवाह निषेध होगा? बिल्कुल गलत बात। क्या अपराध होंगे? बिल्कुल अपराध होंगे। अगर आप गरीब हो तो विवाह विच्छेद होंगे, विवाह नहीं हो पाएंगे, कुछ लोग हो पाएंगे, ठीक है, और बेकारी हो जाएगी, बेकारी मरेंगे लोग, और शिक्षा वृत्ति होगी, शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाएंगे, वेश्यावृत्ति होगी और अपराध भी होगा। ये इतने आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कौन कौन से आंसर हो जाएंगे आपके? यहाँ हो गया बा, फिर सा, फिर या, फिर रा और फिर सा। तो ये आपके ऑप्शन हो जाते हैं। ठीक है, अगले बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से व्यक्ति और अथवा समूह वह हैं जो अपने धार्मिक या भाषा भाषी समूह को एक ऐसा पृथक राजनीतिक और सामाजिक इकाई के रूप में देखता है जिसके हित अन्य समूहों से पृथक होते हैं और जो अक्सर उनके विरोधी भी हो सकते हैं। ये परिभाषा किसकी है? तो ये परिभाषा किसकी है? एडम स्मिथ की है। किसकी? एडम स्मिथ की है। अगली बात करते हैं, बात करें भारत के गुजरात प्रांत में गोधरा कांड कब हुआ था? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन एग्जाम में इतनी बार पूछा हुआ क्वेश्चन। तो भारत में गुजरात प्रांत में गोधरा कांड जो हुआ था वो कब हुआ था? ध्यान रखना, गोधरा कांड कहाँ हुआ था? गुजरात में। कब हुआ था ये पूछना है आपसे, ठीक है। तो ये हुआ था 13 दिसंबर 2002 में गोधरा कांड हुआ था। कहां पर? गुजरात में। बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय का दोष नहीं है? कौन सा संप्रदाय का दोष नहीं है? तो राष्ट्रीय एकता में बाधा संप्रदाय डालेगा? बिल्कुल डालेगा। राष्ट्रीय विघटन को प्रोत्साहित करेगा? बिल्कुल करेगा। क्या प्राकृतिक विघटन कर देगा? क्या प्राकृतिक आपदाएं आ जाएंगी? बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। यही हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले बात करते हैं, अगर नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, क्षेत्रीयता राष्ट्रीयता के अधीन है। जो क्षेत्रीयता है वो राष्ट्रीयता के अधीन है, ये कथन किसका है? क्षेत्रीयता राष्ट्रीयता के अधीन है, ये कथन किसका है? तो ये कथन है राधा कमल मुखर्जी का। किसका? राधा कमल मुखर्जी का है, ठीक है। अगली बात करते हैं, भारत में क्षेत्रवाद को जन्म देने वाला कारक कौन सा है? भारत में क्षेत्रवाद को जन्म कौन देता है? तो क्षेत्रीय संस्कृति को श्रेष्ठ मानते हैं जो लोग, तभी हमारे यहाँ पर भारत में क्षेत्रवाद को जन्म देखने को मिल जाता है। अगली बात करते हैं, यहाँ देखेंगे निम्नलिखित में से क्षेत्रवाद के विकास के कारक कौन से हैं? हम राजनीतिक कारक भी देख सकते हैं, भौगोलिक कारक और भाषावाद, ये सारे के सारे क्षेत्रवाद के कारक हमें देखने को मिल जाते हैं। जैसे अगर मुस्लिम यहाँ रहते हैं तो यहाँ पर हिंदू, सिख, ईसाई लोग नहीं रहेंगे, ठीक है, वहाँ पर उनका समूह सिर्फ मुस्लिमों का होगा। सिख हैं तो सिखों का ही समूह होगा। ये तो हो गए तुम्हारे किसके, भाषावाद हो गए, ठीक है। और भौगोलिक कारक भी हो जाते हैं, है ना। कुछ स्थिति ऐसी आती है जहाँ पर सिर्फ आ, बात करते हैं और वैसे ही लोग रहते हैं, जहाँ पर भौगोलिक कारक मतलब क्षेत्रवाद की, ये भी आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से क्षेत्रवाद के दुष्परिणाम कौन सा है? क्षेत्रवाद का दुष्परिणाम कौन सा है? विभिन्न क्षेत्रों के बीच संघर्ष और तनाव रहता है, बिल्कुल रहता है। राष्ट्रीय एकता में को बल बल मिलता है, बिल्कुल नहीं मिलता, ये दुष्परिणाम है, बल नहीं मिलता है। विभिन्न क्षेत्रों के बीच आपसी सौहार्द रहता है, बिल्कुल रहता है, सब में लड़ाइयाँ हमेशा रहती हैं। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। अगले बात करते हैं, जैसे हम बात करें किसकी, आ, बात करें यहाँ पर तमिलनाडु है एक साइड में और एक साइड में आपको देखने को मिलेगा जो है ना आपको कहते हो आ, अभी याद नहीं आ रहा है मुझे, कृष्णा नदी पर है, <clears throat> क्षेत्रीयवाद चलता रहता है, ठीक है, तो अभी याद नहीं आ रहा, बात बता दूं आपके लिए। क्षेत्रीयता को रोकने का निम्न में से कौन सा उपाय है? क्षेत्रीयता को रोकने का उपाय कौन सा है? तो वह है सभी क्षेत्र के लोगों को समान आर्थिक सुविधाएं दी जाएं, तो ये क्षेत्रवाद हम रोक सकते हैं, मगर राजनीति जो है वो ऐसा नहीं होने देगी, ठीक है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित उपायों में से क्षेत्रीयता को रोकने का कौन सा उपाय नहीं है? तो क्षेत्रीयता को रोकना कौन सा उपाय नहीं है? पेंशन योजना, यही नहीं है, है ना। बात करें केंद्रीय मंत्रिमंडल में सभी क्षेत्र के नेताओं को संतुलित प्रतिनिधित्व करना, बिल्कुल सही है। भाषा संबंधी झगड़ों का हल करना बिल्कुल है। सभी क्षेत्रों को संतुलित विकास करना बिल्कुल है। तो यही हमारा पेंशन योजना नहीं है, ठीक है। अगली बात करते हैं, यहाँ देखिए निम्नलिखित में से क्षेत्रीयता के विकास का कौन सा कारक नहीं है? तो क्षेत्रीयता के विकास का कौन सा कारक नहीं है? सांस्कृतिक कारक है, भाषावाद है, राजनीतिक कारक है, पारिवारिक कारक नहीं है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर। तो इस प्रकार से हमारा यूनिट नंबर वन, ठीक है, unit one, unit two, unit three यहाँ पर कंप्लीट होता है, क्योंकि फोर में हमारे कम से कम 98 प्लस क्वेश्चन है, तो इसलिए वो हम एक वीडियो, एक वीडियो अकेली आएगी यूनिट फोर की, ठीक है, यूनिट फोर की अकेली वीडियो आएगी क्योंकि उसमें क्वेश्चन कुछ ज़्यादा है, ठीक है, इसमें कम कम क्वेश्चन थे तो मैंने आपके तीन यूनिट यहाँ पर कर दिए। तो फ्रेंड्स इनको आज अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है, तबीयत मेरी भी खराब है थोड़ी सी, थोड़ा सा ही हो जाऊँ, उसके बाद मैं आपको कंटिन्यू सात से आठ वीडियो, दस वीडियो, पंद्रह भी वीडियो मैं आपको दे सकता हूँ पर डे की, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।